हेलो दोस्तो मोबाइल गुरू में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लेनोव वाइब इसका एफर पी कैसे बाइपास करना है इसके बारे में आज हम जानेंगे तो ये देखिए ये रिसेट होने के बाद में ये जो है आपका आगे नहीं जा रहा आई है ये आगे यहां पर नहीं जा रहा है विदाओट वाइफाई तो सबसे पहले हम इसका जो है वाइफाई से इसको कनेक कर लेंगे तो वाइफाई से कनेक्ट हो चुका है ये उसके बाद में नेक्ट बटन दबाना है यहाँ पर कुछ भी डाल देंगे इसे टाइप करके और सेलेक करने के बाद में असिस्ट इस ओप्षन को सेलेक करना है जैसे सेलेक करेंगे वैसे आपका ये चालो हो जाएगा इंटरनेट गूगल में आप आगे यहाँ पर आपको क्रोम में जाना है क्रोम में यहाँ पर accept करके no thanks यहाँ पर हमें google account manager यह वाला option से ले करना है और इसे डाउनलोड करके install कर लेना है तो इसे डाउनलोड करने के लिए apk mirror इस option को से ले करें apk mirror वाला यहाँ पर डाउनलोड apk update पर्विशन ओके कर देना है और allow कर देना है डाउनलोड का प्रोसेस आपका यह चलो हो गया है डाउनलोड होने के बाद इसको हम install कर लेंगे जैसे डाउनलोड प्रोसेस हो जाएगा तो यहाँ पर यह option आपको open करने के लिए देखिया गया है इससे पूछेगा यहाँ पर आपको select करके setting में जाकर यह unknown जो sources से इसको on करना है और okay कर देना है इसके बाद वापस back आकर फिर से से install करेंगे accept और उसके बाद done उसके बाद वापस हमें back आना है और यहाँ पर quick shortcut maker app एपी के ले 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 और इसे हम डाउनलोड कर लेंगे ओके यह भी जैसे ही डाउनलोडिंग हो जाएगा तो यहाँ पर open के लिए पुछेगा open करके इसे हम install कर लेंगे और इसे open कर लेना है open करने के बाद यहाँ पर google account manager यह select करना है और यहाँ पर जो type email and password यह वाला option दिख रहा है इसको select करना है ठीक है यहाँ पर try वाले पर click करना है अब यहाँ पर आपको browser sign in करना है तो browser sign in में आपका जो कोई पुराना account होगा वो आप डाल के next कर सकते हैं या तो आप create भी कर सकते हैं तो मैं अपना पुराना वाला ही डालूंगा तो मैंने अपना email id और password डाल दिया है और उसे sign in कर लूँगा sign in होने के बाद आपको कुछ नहीं करना है सिधा बाहर आ जाना है वापस से ठीक है बाहर आने के बाद next next यह देखिए आपका हैंसेट जो है यह पूरी तरह से अब चाल हो गया है ठीक है दोस्तों तो कैसा लगा मेरा यह वीडियो मुझे आप जरूर कमेंट करके बताएं और इससे भी easy-easy method जो FRP के हैं वो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा इसके लिए मेरे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुचे और सब्सक्राइब करने एक बाद बेल वाला बटन जो है उसे दबाना ना भूले दोस्तों